हेलो फ्रेंड्स एक बार फिर्ट से सौगा थे अब सभी का All Facts हिंदी पर 5 Most Mysterious Facts Part No.2 आए जानते हैं दुनिया के 5 और अंसुलजे रहसों के बारे में No.1 Dancing Flag साल 1518 में फ्रेंड्स के एक सहर स्टार्स वर्ग में अचानक कई लोगों ने नाचना शुरू कर दिया था दिन से रात हो जाती और फिर रात से दिन लेकिन लोगों का नाचना बंद नहीं होता और फिर लगतार कई दिनों तक नाचने के कारण दिल का दौरा पढ़ने सांस न हुआ था और वो लोग अपने आप नाचने क्यों लगे थे कुछ विज्ञानिक आज भी इस घटना को लेकर रिसर्ज में जुटे हुए हैं नमबर टू नाचका आलाइस पेरू के नाचका रेगिस्तान में बनी याकरतियां विज्ञानिकों के लिए किसी पहली से कम नहीं हैं पेरू में इस तित इस रेगिस्तान पर ऐसी कई आकरतियां बनी हुई हैं जिसे देखकर हर कोई हैरान हो जाता है इन में से कुछ आकरतियां इंसानों पौधों और जानवरों की मालूम पड़ती हैं इसके अलावा रेगिस्तानी सतह पर सीधी रेखाएं भी दिखाई पड़ती है ऐसा माना जाता है कि यह रेखाएं 200 इसा पूर्व से यहां मौजूद हैं यह रेखाएं करीब 500 बर किलोमीटर में फैली हुई हैं हेलिकॉप्टर की मदस से इन्हें और साब साब देखा जा सकता है हलाकि कुछ लोगों का मानना है कि यहां एलियंस के बिमान य यह इस्थान कैलिफोनिया के दक्चलपूर में इस्तित निवादा राज के पास में इस्तित है यह रहस्माय इस्थान 225 किलोमीटर के दायरे में फैला हुआ है यहां अलग-अलग बजन के कई ऐसे पत्थर हैं जिन्हें देखने पर लगता है कि वो खिसटते हुए आगे बढ़ रहे हैं रहस्माय बात यह है कि इन पत्थरों को आज तक किसी ने खिसकते हुए नहीं देखा है यह पत्थर खिसकने के बाद एक लंबी रेखा अपने पीछे छोड़ते हैं इनी रेखाओं के निसान के बाद ही इन पत्थरों के खिसकने के बारे में पता चलता है बाटरफॉल है जो की डेविल्स केटल के नाम से जाना जाता है डेविल्स केटल का मतलब होता है सैतान की कड़ाही इस जरने में पानी की दो धाराएं उपर से नीचे गिरती है इन मैंसे एक धारा तो नीचे गिरकर समाने तरीके से बहती है लेकिन दूसरी धारा एक बड़े जरने के पानी के दूसरे सिरे का रहस जाना जा सके लेकिन दुर्भाग से किसी को भी सफलता नहीं मिली और ये गुत्थी आज तक नहीं सुलच पाई है इंग्लेंड के विट सायर में इस्तित इस्टोन हेंज अब तक सभी के लिए रहस ही है ग्रे नाइट के इन विसाल पत्थरों पर आठ भासाएं अंग्रेजी, स्पैनिस, स्वाहिली, हिंदी, हिब्रू, अर्बी, चाइनीज और रसियन में लिखी लाइनें अंसुल जी पहेली है विसेसग्ड मानते हैं कि हो सकता है इन पत्थरों की कोई खगोली विसेस्ता हो लेकिन इन पत्थरों पर लिखी लाइनों का मतलब अब तक कोई नहीं जान सका है और ये अब भी रहस से बना हुआ है दोस्तों आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में ऐसे ही कुछ इंटरस्टिंग फैक्स के साथ वीडियो अच्छी लगी हूँ तो लाइक कमेंट और सेर कर दें और ऐसे ही अमेजिन वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले धन्यवाद